हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अगर आपके पास टेन थाउजेंड है, यानी eight thousand to ten thousand rupees है, उससे अगर आप TRADING की शुरुआत करना चाहते हैं तो कैसे आप कम पैसे में TRADING की शुरुआत कर सकते हैं, इसके ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। क्योंकि मोस्टली जो नए ट्रेडर होते हैं वो मार्केट में आते हैं, वो मोस्टली नुकसान ही करते हैं, और नुकसान क्यों होता उस पॉइंट के ऊपर भी हम हाईलाइट करेंगे, और आपको TRADING की शुरुआत कैसे करना चाहिए, आपको कहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, क्या नए ट्रेडर्स को फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहिए, नहीं तो कहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, इन सारे पॉइंट के ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चार्ट पे आ गए, और ये जो चार्ट है आपका देख सकते हैं वेदांता का डेली चार्ट है। और यहाँ पे अगर हम पैटर्न के बेसिस पे देखें तो यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है, एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट देखने को मिला है, और इस ब्रेकआउट को हमने काफ़ी अर्ली आइडेंटिफाई किया था, यानी 300 के लेवल को ब्रेक करते ही यहाँ पे हम क्या करते हैं, बाई साइड की तरफ एंट्री लेते हैं। और इसको हमने कैसे आइडेंटिफाई किया है वो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आप पैटर्न देख रहे हैं ये आपका सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है, ये एक टाइप का आपका ट्रायंगल पैटर्न है, और इन सारे पैटर्न के ऊपर हमने कई सारे वीडियो ऑलरेडी बना लिया है। और आपको ब्रेकआउट कैसे आइडेंटिफाई करना है उसको आप हमारे यूट्यूब चैनल equity2commodity पे विजिट करके देख सकते हैं, नहीं तो उन सारे वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको ब्रेकआउट आइडेंटिफाई करना है, और ब्रेकआउट आइडेंटिफाई करने के बाद हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं, तो आपके पास जो रहता है ऑप्शंस में आप ट्रेड कर सकते हैं। दूसरा, आप यहाँ पे डिलीवरी में ट्रेड कर सकते हैं। अब अगर आप BEGINNERS हैं, नए हैं, आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आपको फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ऑप्शंस में आप कम पैसे में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारा कुछ रहता है, यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू देखना रहता है, आपका टाइम डीके भी एक बहुत ज़्यादा फैक्टर रहता है जो आपके अगेंस्ट जाता है। तो इन सब का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि मार्केट अगर आज ऊपर नहीं गया, दस दिन बाद ऊपर गया, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा। कई बार होता है कि मार्केट आपके फेवर में जाता है, फिर भी आपको ऑप्शंस बाइंग में लॉस उठाना पड़ता है। और अगर हम ऑप्शन सेलिंग की बात करें तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत होती है। तो आपके पास ऑप्शंस काफ़ी लिमिटेड है, और स्पेशली BEGINNERS को ऑप्शंस TRADING अवॉइड करना चाहिए। इसी के चक्कर में मैक्सिमम जो लोग होते हैं वो नुकसान करते हैं। तो अगर आप के पास कम कैपिटल है और आप मार्केट में नए हैं या फिर पहले से भी ट्रेड कर रहे हैं और फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आपको क्या करना है, लॉस से बचना है तो फ्यूचर ऑप्शंस में आपको क्या करना होगा, TRADING अवॉइड करना होगा। तब आप सोच रहे होंगे हम TRADING करें कहाँ पे।
आपको ट्रेडिंग करना होगा डिलीवरी में, क्योंकि यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं रहता। आपको सिंगल डे प्रॉफिट मिल गया, सिंगल डे हट जाइए। पाँच दिन रुकना पड़ा तो पाँच दिन आप रुक सकते हैं, दस दिन रुकना पड़ा तो दस दिन आप रुक सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। लेकिन अब मैक्सिमम लोगों को दिक्कत क्या रहती है, आपके पास कैपिटल कितना है, टेन थाउजेंड है। अगर हम यहाँ पे वेदांता के शेयर्स को ही बाई करते हैं, आपका है थ्री हंड्रेड का, तो यहाँ पे हम कितने थर्टी शेयर्स ही बाई कर सकते हैं। अगर आपका प्राइस यहाँ से टेन पॉइंट ऊपर गया तो हमें कितना प्रॉफिट मिलेगा, हमें प्रॉफिट मिलेगा thirty into ten, that means to सिर्फ तीन सौ पॉइंट का, सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलेगा। और तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हम इसको प्रॉफिट नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं, एटलीस्ट हमें थाउजेंड का प्रॉफिट चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको यही चीज़, अगर आपके पास टेन थाउजेंड रुपीज़ है तो इतने पैसे में ही आप इसके सौ शेयर्स को बाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे सौ शेयर्स को बाई करते हैं और अगर आप दस पॉइंट भी दिया तो हमें यहाँ पे हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। यानी सेम पैसे में हम ज़्यादा शेयर्स कैसे बाई कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले हमने जो स्टॉक का सिलेक्शन किया वो किस बेसिस पे किया वो आपको समझने की ज़रूरत है। फिर जो आपका फंडिंग की दिक्कत होती है, कम पैसे में आप जो डिलीवरी ट्रेड लेना नहीं चाहते हैं वो भी आप ले सकते हैं। और यहाँ से अगर आपका पंद्रह पॉइंट या फिर बीस पॉइंट जनरल ब्रेकआउट के बाद हमें देखने को मिलता है तो आपको यहाँ पे लगभग टू थाउजेंड के करीब भी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। और आप परसेंटेज टर्म्स में देखिए, टेन थाउजेंड का वन थाउजेंड कितना परसेंट हो गया, लगभग टेन परसेंट का रिटर्न आपको सिंगल डे या फिर हफ्ते में मिल रहा है। वो बहुत ज़्यादा कैपिटल होता है, ज़्यादा आपको लालच में भी नहीं पड़ना है। टेन थाउजेंड लगा के आप फाइव थाउजेंड प्रॉफिट बनाने के चक्कर में मत पड़िए, वन थाउजेंड के आसपास सफिशिएंट प्रॉफिट होता है, ये भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है। तो इससे आपको सेटिस्फाई रहना पड़ेगा। अब हम इसके ऊपर आएंगे कि कैसे आप टेन थाउजेंड में वेदांता के सौ शेयर्स को बाई कर सकते हैं या फिर आप कम पैसे में ज़्यादा शेयर्स कैसे बाई कर सकते हैं वो हम देखेंगे। उससे पहले हमें यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत है कि हमने यहाँ पे एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के बेसिस पे हमने ब्रेकआउट को आइडेंटिफाई किया और हमने ये ड्रॉ कैसे किया। हम इस हाईएस्ट पॉइंट को लिया और इस हाईएस्ट पॉइंट को लेते हुए एक लाइन ड्रॉ किया है और यहाँ पे क्या हो रहा है, एक हाई बन रहा, उससे नीचे ये हाई बन रहा, मतलब लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ऊपर में आपका लोअर हाई पैटर्न बनना चाहिए, नीचे में आपका एक ये लो बना है, दूसरा लो ये बना है। यानी इस लो को अगर हम इस तरह स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करें, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करें, तो ये वाला लो प्रीवियस लो से ऊपर है, मतलब ऊपर में हमें हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन दिखा है। तो जब भी सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनता है तो आपका ऊपर में लोअर हाई यानी जो भी हाई बनता है प्रीवियस हाई से नीचे और जो भी लो बनता है प्रीवियस लो से ऊपर, ये पैटर्न हमें दिखे तो ये हमारा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। पहले देखिए प्राइस का रेंज इतना है, फिर घट के रेंज इतना हुआ, फिर घट के रेंज इतना हुआ, फिर घट के इतना रेंज हो गया। मतलब प्राइस का नेचर क्या है, प्राइस का नेचर है मूव करना, लेकिन यहाँ पे मूवमेंट कम हो रहा, मूवमेंट कम हो रहा, that means तो हमें बहुत जल्द ब्लास्ट देखने को मिलेगा और उसी ब्लास्ट को हम किस नाम से जानते हैं, ब्रेकआउट के नाम से जानते हैं। तो इस तरीके से हम ब्रेकआउट फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हमें एंट्री कब लेना, ब्रेकआउट तो दिया थ्री हंड्रेड से पहले, लेकिन हमारे लिए क्रूशियल लेवल है थ्री हंड्रेड। हम इसके ऑप्शन चेन पे भी आना चाहेंगे, यहाँ पे हम इसके ऑप्शन चेन पे आते हैं।
अब इसके अगर हम ऑप्शन चेन को देखें तो देख सकते हैं यहाँ पे 300 जो है वो आपका एक ऑप्शंस बैरियर लेवल है, क्योंकि यहाँ पे कॉल साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट यहीं पे देखने को मिल रहा है। अब इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है तो बहुत सारे लोग यहाँ पे जो होंगे वो क्या हो गए होंगे, वो यहाँ पे ट्रैप हो गए होंगे। अब अगर प्राइस थोड़ा सा नीचे भी आता है तो ये सारे लोग क्या करेंगे, मार्केट से एग्जिट करेंगे। इस कारण से भी ये जो लेवल है आपका एक ज़बरदस्त सपोर्ट के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे पुट राइटर्स भी एंट्री करते हुए दिख रहे हैं, तो दोनों हिसाब से चाहे पुट राइटर्स की बात करें या कॉल राइटर्स की बात कर ले, ये लेवल क्रूशियल सपोर्ट बन गया। अब इसके ऊपर निकला है तो यहाँ पे और ज़्यादा बायर्स एंट्री करते हुए देखेंगे। फिर अगला जो हर्डल है आपका 320 के आसपास है, यानी यहाँ से लगभग 15 से 20 पॉइंट प्राइस आपका ऊपर जा सकता है। और हम 10,000 में कितने क्वांटिटी बाई कर सकते हैं, 100 क्वांटिटी। अगर 20 पॉइंट जाता है तो हमें आसानी से 2000 करीब प्रॉफिट मिल सकता है, या नहीं चाहो तो आप इससे पहले भी सिर्फ 10 पॉइंट में 1000 पॉइंट का प्रॉफिट लेके बहुत जल्दी मार्केट से, यानी सेम डे या फिर एक दो दिन में मार्केट से निकल सकते हो। अब ये काम हम कैसे कर सकते हैं उसके ऊपर आते हैं। तो इसके लिए आप एक चीज़ फायदा उठा सकते हैं मार्जिन ट्रेड फंडिंग का, जो कि आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आसानी से अवेलेबल रहता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिलायंस का एग्जांपल आपको देना चाहूँगा। तो देखिए, अगर आपको रिलायंस के एक शेयर्स बाई करना है तो कितना लगेगा, 2570 लगेगा। लेकिन अगर आप मार्जिन ट्रेड फंडिंग का फायदा उठाते हैं तो यहाँ पे देखिए सिर्फ आप 643 रुपीज में रिलायंस के एक शेयर्स को बाई कर सकते हैं। यहीं अगर हमें रिलायंस के 10 शेयर्स को बाई करना होगा तो उसके लिए हमें कितना चाहिए होगा, 25,000। लेकिन यहाँ पे सिर्फ आप इस पे एक जीरो डाल दें, यानी 6400 के आसपास आप क्या कर सकते हैं, रिलायंस के 10 शेयर्स को बाई कर सकते हैं। यानी यहाँ पे आपको 4 टाइम्स का लीवरेज दिया जा रहा है और सबसे ज़्यादा लीवरेज आपको धन ही प्रोवाइड करता है। तो अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account है तो आप मार्जिन ट्रेड फंडिंग का फायदा उठा करके डिलीवरी में भी आप कम पैसे में ज़्यादा शेयर्स बाई करके वहां से भी प्रॉफिट बना सकते हैं, जहां पे ट्रेडिंग करना बहुत ज़्यादा सेफ माना जाता है। वहीं अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना ट्रेडिंग और Demat account धन में ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम वेदांता की बात करें तो सारे स्टॉक्स में ये थोड़ा सा अलग अलग रहता है। वेदांता में जो हमें मार्जिन ट्रेड फंडिंग मिलता है वो लगभग हमें 3 टाइम्स का मार्जिन ट्रेड फंडिंग मिलता है, यानी यहाँ पे हम एक शेयर सिर्फ 112 रुपीज में बाई कर सकते हैं। यानी यहाँ पे अगर हमें लगभग 100 शेयर्स बाई करना रहा तो उसके लिए देखिए हमें लगभग 10,000 टू 11,000 का ही कैपिटल लग रहा है, यानी हम कम कैपिटल में यहाँ पे ज़्यादा बाई कर सकते हैं, यानी हम 100 क्वांटिटी आसानी से 10,000 करीब बाई कर सकते हैं। अभी जो हमारा टारगेट प्राइस है 320 उसके करीब आ गया। अगर हम इसको 310 या फिर 312 के करीब रखते हैं तो हम इसको आसानी से कितने 10,000 कैपिटल में बाई कर सकते हैं 100 क्वांटिटी। तो इस तरीके से हम कम पैसे में ज़्यादा शेयर्स बाई कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपका 20 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया, अगर आपने एंट्री लिया होता 20 इंटू हंड्रेड करते हैं तो आसानी से यहाँ पे आपको क्या मिल जाता, 2000 का प्रॉफिट मिल जाता। और आपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितना किया, आपने यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट किया सिर्फ 10,000, यानी आपको सिर्फ एक से दो दिन में 20% का रिटर्न मिल रहा है, जो कि मोर देन सफिशियंट माना जाता है। और ये चीज़ धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आसानी से अवेलेबल है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। ट्रेडिंग और Demat account धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे जाके आप ओपन कर सकते हैं। और ट्रेडिंग और Demat account पहले से है तो आप जब बाई पे क्लिक करते हैं डिलीवरी में तो एमटीएफ का ऑप्शन आता है, उस पर जाके आप इस फैसिलिटी का फायदा उठा सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम इंटरेस्ट की बात करें तो आपको टी प्लस टू डेज में कोई इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं लगता। उसके बाद आपको सिर्फ 0.04% यानी अगर आप सौ रुपये का मार्जिन लेते हैं तो उसके लिए सिर्फ आपको फोर पैसे का क्या देना पड़ता है, इंटरेस्ट देना पड़ता है, जो कि बहुत ज़्यादा कम है। तो आपको कम पैसे में मार्जिन ट्रेड फंडिंग का फैसिलिटी यहाँ पे आपको मिल रहा है और टी प्लस टू डेज आपका बिल्कुल फ्री है। तो इस तरीके से आप इसका फायदा उठा सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको ब्रेकआउट सबसे पहले फाइंड करना होगा। ब्रेकआउट फाइंड करने का मल्टीपल तरीका है, आप चाहो तो सिर्फ ऑप्शंस बैरियर लेवल के बेसिस पे भी फाइंड कर सकते हो। अगर कोई ऑप्शंस बैरियर लेवल है जहां पे सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें दिख रहा, उसको ब्रेक करके अगर प्राइस ऊपर जाता है तो वहां पे भी हम एंट्री ले सकते हैं, नहीं तो मल्टीपल पैटर्न है उसके बेसिस पे भी यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप कम पैसे में डिलीवरी में ट्रेड करके यानी सेफ ट्रेड करके आप ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।